Hello guys, Radhe Radhe, welcome back to Kanha channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो गाइस, हमारे पूरे परिवार की तरफ से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो इस स्पेशल डे पर हम आप सबके साथ स्पेशल mithai की रेसिपी लेके आए हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बिना गैस जलाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो mithai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप नारियल का बुरादा लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है 1 कप मिल्क पाउडर। 1 कप मिल्क पाउडर से थोड़ा कम ही होगा 1 कप से, और दोनों को मैंने बराबर ही लिया है। अगर आपके पास हो, मेरे पास इतना ही था तो, नहीं तो 1 कप मिल्क पाउडर लीजिए तो 1 कप आपको मिल्क पाउडर लेना है। तो दोनों चीज़ें तो बिल्कुल बारीक थी। अब इसके साथ हमने चीनी लिया है, आधा कप चीनी को हमें छान के लेना है। अगर चीनी आप बिल्कुल डाल रहे हो तो थोड़े से गांठ रहेंगे तो उसे गूँथने में बहुत प्रॉब्लम आएगी और मिक्स भी नहीं होगा। तो इस वजह से आप छन्नी से छान के ही जब भी चीनी ऐड करिए तो छन्नी से छान लीजिए। अगर ताज़ा चीनी डाल रहे हो, जैसे तुरंत ही पीस के डाल रहे हो तो ठीक है। अब सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। इसी के साथ 1/4 टीस्पून हम डाल दे रहे हैं इलायची का पाउडर, इसे भी हम बढ़िया से मिला लेते हैं। तो सारी चीज़ अच्छे से मिल चुकी है। तो अब हम लेते हैं दूध। दूध आपको बिल्कुल चिल्ड लेना है। दूध आपको बिल्कुल धीरे धीरे डालना है, इकट्ठा दूध नहीं डाल के इसका डो तैयार करना है, नहीं तो क्या होगा, बिल्कुल गीला हो जाएगा। हमें गीला डो तैयार नहीं करना है, थोड़ा सा टाइट ही डो हमें तैयार करना है। सॉफ्ट भी रहेगा, टाइट भी रहेगा। तो हम हाथों से ही डो लगाएंगे, नहीं तो क्या होगा, चम्मच से अगर करेंगे थोड़ा गीला भी हो सकता है। तो हाथों से बढ़िया से हम डो तैयार कर लेते हैं इसका। तो लीजिए, मैंने डो को तैयार कर लिया है, ये देख सकते हो। तो डो हमारा तैयार है। अभी तीन भागों में डिवाइड कर लेते हैं बराबर। जितना हम तीनों गोला को हमें बराबर लेना है, ना कम ना ज़्यादा, तीनों को बराबर रखना है। तो 3 भाग मैंने कर लिया है। अब इसे साइड में रख देते हैं। 2 जो लड्डू उठा के हम दूसरे प्लेट में रख देते हैं। ये देखिए, मैं दूसरे प्लेट में दोनों को रख देना है। और एक में हम ग्रीन कलर डालेंगे। आपके पास अगर कलर हो जो पाउडर वाला होता है वो भी डाल सकते हो, नहीं तो इस तरह से लिक्विड वाला जो ग्रीन कलर आता है, फ्रूट कलर, उसे भी आप डाल सकते हो। तो यहाँ पर हम 2 से 3 बूंद डालेंगे। और ये देखिए, मिक्स कर रही हूँ तो कलर बिल्कुल नहीं आ रहा है, तो 2 बूंद और डाल के इसे बढ़िया से हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर 2 बूंद मैंने डाल दिया है। तो ग्रीन कलर का हमारा डो तैयार है। इसे साइड में रख देते हैं। अब हमें Orange कलर ले लेना है, जो केसरिया कलर होता है। इसे अब थोड़ा सा हम Orange कलर डाल के इसको बढ़िया से तिरंगे वाला कलर देना है। तो 2 से 3 बूंद, 4 बूंद इसे हमें डालकर बढ़िया से इसको भी मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए, ये भी हमारा तैयार है। अब लेते हैं एक चॉपिंग बोर्ड। चॉपिंग बोर्ड पे बटर पेपर रखकर जो ग्रीन वाला डो है हमारा, सबसे पहले हमें इसे दबाते हुए इस तरह से हमें प्रेस करते हुए एक राउंड शेप देना है। ज़्यादा हमें पतला भी नहीं रखना है, ना ही ज़्यादा मोटा रखना है। तो अब ऊपर से एक बटर पेपर और लेंगे और बेलन से इसे हम थोड़ा सा बेल लेंगे, यानी कि बिल्कुल बराबर शेप दे देंगे। जहाँ थोड़ा मोटा पतला होगा वहाँ आप सही कर लेना, हाथों से भी सही कर सकते हो आप लोग। तो लीजिए ग्रीन वाला बेस हमारा तैयार हो चुका है और हाथों से थोड़ा सा इस तरह से साइडों से इस तरह से प्रेस करते हुए हमें बराबर कर लेना है ताकि कहीं मोटा पतला ना हो। अब इसे हम उठा के साइड में रख देते हैं। देखिए हम मोटाई इतना ही रखे हैं। तो अब दूसरा भी बेस बना लेते हैं। अब हमें वाइट वाला बेस बनाना है। तो वापस से मैं एक बटर पेपर ले रही हूँ और ये वाइट वाला हमें थोड़ा सा इस तरह से चकई बनाकर और इस बटर पेपर पे रखते हुए थोड़ा सा हथेलियों से प्रेस कर देंगे उंगलियों की सहायता से, और फिर एक पॉलीथीन की मदद से इसे हमें बेल लेना है। तो लीजिए मैंने इसे भी बेल लिया। इसे भी हमें साइडों से थोड़ा सा प्रेस करते हुए मिक्स बराबर कर लेना है। अब ग्रीन के ऊपर हमें वाइट वाला लगा देना है बेस को। बहुत ही आसान है गाइस बनाना इसे, और मिनटों में बनकर ये तैयार हो जाता है। बस थोड़ा सा समय लेता है सेट होने में, थोड़ा क्या बस 10 से 10 मिनट लगेगा, 5 से 10 मिनट लग सकता है इसे सेट होने में। तो ये भी हमारा बेस तैयार हो चुका है। अब हम लेते हैं Orange कलर जो मैंने, और ये देख सकते हो बहुत ही प्यारा लग रहा है। यहाँ पर मैं Orange कलर को भी उसी तरह से बेल कर एक बराबर कर लेते हैं। तो लीजिए मैंने इसे भी बेल लिया है, इसका कवर हटा देते हैं। इसे भी हम चारों तरफ से सेप देते हुए, आप जो मैंने ग्रीन वाइट बनाया था बेस, इसके ऊपर हमें डाल देना है। पहले Orange, फिर वाइट, फिर ग्रीन रहेगा, सबसे नीचे ग्रीन रहेगा। तो इस तरह से हम दबाते हुए इसे हल्के हाथों से, बस ज़्यादा हमें दबाना नहीं है, हल्के हाथों से हमें कर देना है। फिर किसी चाकू की मदद से या इस तरह से जो होते हैं फरचूला वगैरह, उससे आप इस तरह से बगल बगल से बिल्कुल शेप दे देना, बिल्कुल इस हमें अच्छे से सेट कर देना है चारों तरफ से। अब इसके ऊपर हम बटर पेपर लगा देते हैं, कम से कम फ्रिज में रख देते हैं 10 मिनट के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो लीजिए 10 मिनट हो चुका है और एक काफ़ी अच्छे से सेट भी हो चुका है। अब इसके ऊपर हम लगा देते हैं चांदी का वर्क। तो पहले हम सबसे पहले प्लेट लेते हैं, प्लेट में ये अपनी mithai को पलट लेते हैं और ये हमारा तिरंगा बनकर तैयार है। देख सकते हो आप लोग, बहुत ही खाने में तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है गाइस, एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर हम चांदी का वर्क भी लगा देते हैं। तो लीजिए चांदी का वर्क लगा दिए हैं। अब इसे हमें काट लेना है।
तो मैं आपको काट के भी दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है हमारा mithai. जो भी आप शेप देना चाहते हो वो आप शेप दे सकते हो। यहाँ पर मैं सैंडविच वाला शेप दे रही हूँ, तो मैं इस तरह से काट रही हूँ चौकोर में थोड़ा सा करके, इस तरह से थोड़ा सा जो गुड़ित वाला होता है उस तरह से मैं काट रही हूँ। आप अपनी पसंद से कोई भी कट लगा सकते हो इस mithai पर। तो लीजिए मैंने काट लिया है, कुछ इस तरह से हमारी mithai लग रही है। और ये जो मैंने बाउल में दिखा रही हूँ, थोड़े से मैंने केसर के धागे भिगो के रखा था, तो इसमें हम थोड़ा सा ऊपर से इस तरह से एक डिज़ाइन दे देंगे। बहुत ही टेम्पटिंग लगता है गाइस, एक बार देखने में भी अच्छा एक बाज़ार जैसा लुक आ जाता है। और जो भी आप अपना पसंद से ड्राई फ्रूट लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैं थोड़े से बादाम के कतरन और पिस्ता के कतरन लगा देते हैं ताकि अच्छा और भी लुक लगे। तो लीजिए हमारी mithai बनकर तैयार है। बहुत ही आसान झटपट बनने वाली ये mithai बनकर तैयार है। गाइस ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो mithai का एक पीस निकाल के आप लोगों को दिखा रहे हैं, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी हमारी ये mithai बनी है। गाइस मिलते हैं अगले ब्लॉग में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।